बात करें कॉन्स्टिट्यूशन की तो हाल ही में mehul choksi, जिनको आप पीएनबी फ्रॉड केस के सिलसिले में जानते हैं, इन्होंने आर्टिकल 226 के अंडर में दिल्ली हाई कोर्ट में पिटीशन दायर की और इसमें इन्होंने प्रे किया कि एक Netflix की डॉक्यूमेंट्री है bad boy billionaires India, जिसमें उनके साथी नीरव मोदी के विषय में भी दिखाया गया है। इस डॉक्यूमेंट्री को पहले उन्हें दिखा दिया जाए, मतलब रिलीज से पहले इनको दिखा दिया जाए, क्योंकि इनका एप्रहेंशन ये था कि इस डॉक्यूमेंट्री के आने की वजह से इनकी right to fair and free trial infringe हो जाएगी और इनका ट्रायल प्रेजुडिस हो जाएगा, क्योंकि ये पूरा मामला अभी भी सब जुडिस है। यहाँ पर प्रेजुडिस का अर्थ है कि पहले से अपना ओपिनियन बना लेना किसी विषय पे, क्योंकि देखिए जुडिशरी में जो लोग बैठे हुए हैं वो भी हमारी तरह इंसान ही हैं और हर इंसान का ओपिनियन होता है, और इस बात की पॉसिबिलिटी से इनकार नहीं किया जा सकता कि मेंबर्स ऑफ the judiciary भी इन्फ्लुएंस हो जाएं या उनका जजमेंट क्लाउडेड हो जाए due to some media trial या फिर एनी बुक और मूवी। तो इसी बात का एप्रहेंशन यहाँ पर mehul choksi ने दिखाया था। हाउएवर कोर्ट ने इनकी रिट पिटीशन को डिसमिस कर दिया और कहा कि ऐसी रिट पिटीशन प्राइवेट एंटिटी के खिलाफ मेंटेनेबल नहीं है और उनको ऑप्शन दिया कि आप इस केस में सिविल सूट फाइल कर सकते हैं। अब देखिए, अगर आप लॉ के स्टूडेंट हैं तो काफी सारी बुक्स में ये लिखा है कि writ petition of mandamus is maintainable against private persons, but ये जो जजमेंट लॉ है ये ऑब्सोलीट हो चुका है आज के समय में, और पिछले एक दशक में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने काफी सारे मामलों में ये हेल्ड किया है कि a petition of mandamus is not maintainable against private entity. तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा। अब देखिए, प्रीव्यू मांगा गया था रिलीज से पहले, तो ऐसा तो है नहीं कि सिर्फ देखेंगे और उस सीरीज को विदाउट एनी कट्स रिलीज होने देंगे। तो ये जो प्री रिलीज लीगल सेंसरशिप है, इसका लीगल बेसिस क्या है? ऐसे केसेस में सबसे पहला ग्राउंड पेंडिंग ट्रायल को प्रेजुडिस टू पेंडिंग ट्रायल बताया जाता है। और देखिए, काफी सारे केसेस में सिमिलर रिलीफ मांगा गया है। अब ये जो रिलीफ है ये article 19 के क्लॉज 2 से रिलेटेड है, जहां पर freedom of speech and expression के ऊपर Reasonable Restrictions लगाए गए हैं। और जब भी मैटर सबजुडिस होता है ऐसे केसेस में तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट या फिर डिफेमेशन का Reasonable रिस्ट्रिक्शन बताया जाता है। अब बात चल ही रही है तो हम article 19 के क्लॉज 2 को देख लेते हैं। इस आर्टिकल में freedom of speech and expression के खिलाफ Reasonable Restrictions की बात बताई गई है, क्योंकि सब क्लॉज ए ऑफ क्लॉज 19 में freedom of speech and expression ही दिया हुआ है और इसके तहत ऐसा फ्रीडम ना ही किसी एग्जिस्टिंग Law को और ना ही स्टेट के द्वारा जो Law बनाया जाएगा उस पर कोई कंडीशंस इम्पोज करेगा अनलेस एंड अनटिल ऐसी Law Reasonable Restriction से रिलेटेड है। अब एक एक करके देखते हैं कि इसमें Reasonable Restrictions कौन-कौन से हैं। पहला है sovereignty and integrity of India, मतलब आप कोई ऐसी बात बोलते हैं जिससे भारत की संप्रभुता पर खतरा पैदा हो तो आपके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाए जा सकते हैं। फिर है सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट, मतलब कि भारत की जो सिक्योरिटी है उसको आप थ्रेट नहीं पहुंचा सकते। इसके बाद friendly relations with foreign states, मतलब आपको कोई भी ऐसी बात नहीं बोलनी है जिससे किसी फ्रेंडली देश से हमारे संबंध खराब हों। इसके अलावा आपको पब्लिक ऑर्डर के विषय में भी ध्यान रखना है while exercising your right to free speech and expression, मतलब आप कोई ऐसी बात नहीं बोल सकते जिससे जनता भड़क जाए। उसके बाद डिसेंसी और मोरालिटी का भी आपको ख्याल रखना है, मतलब कोई अपशब्द ना हो या फिर न्यूडिटी ना हो। और लास्ट में आता है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, डिफेमेशन और incitement of an offence. Contempt of court मतलब कोर्ट की अवमानना करना। फॉर एग्जाम्पल प्रशांत भूषण जी के ऊपर हाल ही में एक केस चला है। फिर बात आती है मानहानि, मतलब आपको कोई ऐसी बात नहीं बोलनी है जिससे किसी व्यक्ति के सम्मान को ठेस पहुंचे। और लास्ट में है इंसाइटमेंट टू एन ऑफेंस, मतलब किसी ऑफेंस को करने के लिए आप किसी व्यक्ति को भड़का नहीं सकते। अब देखिए अमेंडमेंट्स के विषय में आप दो चीजें जान लीजिए। पहली बात तो कॉन्स्टिट्यूशन के फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट से इस सब क्लॉज में काफी मेजर चेंजेस किए गए थे और ये जो पॉइंट है sovereignty and integrity of India, इसको सिक्सटीन्थ अमेंडमेंट के थ्रू लाया गया था। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे।